नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, चीन ने ताइवान के खिलाफ बड़ी कार्रवाई करी है और पूरी दुनिया इस कार्रवाई को देखकर सकते में है और इसे ताइवान पर कब्जे का काउंटडाउन कहा जा रहा है, क्योंकि अब पूरी दुनिया को ये लग रहा है कि ताइवान पर कब्जा कभी भी हो सकता है। उदाहरण के लिए स्क्रीन पर आप देखिए, जापान के प्रधानमंत्री फूमियो किशिदा ने भी कहा है कि ताइवान पर यूक्रेन की तरह चीन कब्जा कर सकता है, इसकी पूरी संभावना है और इसीलिए चारों तरफ से दुनिया सतर्क हो गई है। चीन को बड़ी-बड़ी धमकियां भी मिल रही हैं, जैसे कि दुनिया का जो सबसे बड़ा हैकर ग्रुप है अनोनिमस, उन्होंने चीन को खुलेआम धमकी दी है आज कि अगर तुमने ताइवान पर इसी तरीके से हमला किया जैसे कि रूस ने यूक्रेन पर किया है, तो पूरा अनोनिमस ग्रुप एकजुट होकर चीन के खिलाफ युद्ध शुरू करेगा और ये एक साइबर वॉर होगी। लेकिन बात यहीं तक सीमित नहीं है। चीन ने जो कार्रवाई करी है उसके बाद जो सीआईए के चीफ थे उन्हें उनकी संसद में बुलाया गया, उनसे पूछा गया तो उन्होंने खुलेआम ये बताया है कि चीन पिछले कई महीनों से रूस यूक्रेन के बीच जो युद्ध हो रहा है ना, उसमें रूस की खामियों को नोटिस कर रहा है और इस बात को कंफर्म कर रहा है कि जो गलतियां रूस ने करी हैं यूक्रेन के मामले में, वो चीन ताइवान के मामले में ना करे। और इसीलिए तमाम चीनी रणनीतिकार इस समय रूस यूक्रेन युद्ध को बहुत बारीकी से देख रहे हैं। और उदाहरण के लिए चीन कितना तैयारी कर रहा है, अब से एक हफ्ता पहले चीन के अंदर वहां के तमाम जितने भी फाइनेंशियल संस्थान थे, जितने भी बड़े-बड़े बैंक्स थे, वो एकजुट हुए। उन्होंने मीटिंग करी कि जिस तरीके से पश्चिमी देशों ने रूस पर प्रतिबंध लगाया है, ठीक ऐसे ही प्रतिबंध अगर चीन पर लगा दिए जाएं तो चीन उनसे कैसे बचेगा। इस पर पूरी तरीके से विचार भी किया गया है। मैंने इस पर एक डिटेल वीडियो भी बनाई थी। तो यानी कि चीन पूरी तरीके से तैयारियों को रैपिड अप कर चुका है और चीन की तैयारियों को देखते हुए तमाम पश्चिमी देशों के एनालिस्ट यही कह रहे हैं कि बिल्कुल भी आश्चर्यचकित मत होना कि कल को तुम सुबह उठो और तुम्हें खबर मिले कि चीन ने ताइवान पर धावा बोल दिया है। इसकी पूरी पूरी संभावना है और हाल ही में चीन ने जो कार्रवाई करी है उसकी झलक भी हमको दिखती है। दरअसल हुआ कुछ ऐसा है कि कल चीन ने ताइवान के अंदर अपनी वायुसेना घुसा दी और आपको बता दूं कि ये बड़ी बात इसलिए है कि अब तक चीन ने इतिहास में जितनी बार भी ताइवान की सीमा में घुसपैठ करी है, ये दूसरी सबसे बड़ी घुसपैठ थी इतिहास की। करीबन 18 से 20 बड़े और ताकतवर लड़ाकू विमान मिसाइलों से लोडेड थे जो वो ताइवान की वायु सीमा में घुसे, वहां पर घुसपैठ करी, उसके बाद वापस लौट गए। और ये बड़ी चिंताजनक बात है क्योंकि जितने भी डिफेंस एक्सपर्ट हैं उनका मानना यह है कि ऐसा करके चीन ताइवान की जो डिफेंस रणनीति है, इसके अलावा जो उनके डिफेंस सिस्टम है, उन्हें चेक करना चाहता है कि वो किस हद तक चीनी वायुसेना को रोक सकते हैं या उन्हें डिटेक्ट कर सकते हैं। यानी कि चीन ने जो ये घुसपैठ करी है, ये बस ऐसे नहीं कि ताइवान को डराने के लिए चलो लड़ाकू विमान भेज दो, नहीं, ये पूरी एक सोची समझी रणनीति है और चीन की ताइवान कब्जाने की जो रणनीति है, जो तैयारियां हैं, उसका ये एक हिस्सा है। इसके अलावा एक जो बड़ा कारण ये भी बताया जा रहा है ताइवान पर हमले का, वो ये कि चीन के अंदर घरेलू स्थिति अभी ठीक नहीं है। ऐसे में चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग की छवि काफ़ी खराब हुई है, उसे सुधारने के लिए और दोबारा फिर से अपनी पॉपुलैरिटी बढ़ाने के लिए भी वो राष्ट्रवाद का कार्ड खेल सकते हैं और ताइवान पर बड़ा अटैक अंजाम दे सकते हैं। इसकी पूरी संभावना बन गई है और मैं इस पूरे मामले पर बहुत ही बारीकी से नज़र बनाए हुए हूं और आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि हमारा चैनल एक मिलियन से मात्र नौ हज़ार दूर खड़ा है। ऐसे में सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much for watching video.